टपलू ने ऑनलाइन खाना ऑर्डर किया। एक घंटे तक ऑर्डर नहीं पहुंचा तो टपलू ने सप्लायर को फोन किया। टपलू, अबे अभी तक ऑर्डर क्यों नहीं पहुंचा बे? ऑनलाइन सप्लायर, सर देखिए, पहले तो आप विनम्रता से बात करिए। टपलू, हाँ तो कराओ। ऑनलाइन सप्लायर, मेरा मतलब है आप शांति से बात करिए। टपलू, हाँ तो कराओ, दोनों से कराओ, हम किसी से डरते हैं क्या? पत्नी ने पति को एक जोर का तमाचा मार दिया। पति तिलमिला उठा और पूछा, मैंने क्या गलती की है? पत्नी, तुम्हारी गलती का इंतजार ही थोड़े करती रहूंगी। वकील साहब, मैंने सुना है कि आप दो सवाल पूछने के एक हजार रुपये लेते हो। वकील, बिल्कुल सही सुना है, अब दूसरा सवाल पूछो। एक बार एक लड़का अपनी पत्नी को लेने ससुराल गया। वहां उसे अपने ससुर के कमरे में सोना पड़ा। रात को उसे चूड़ियां बजने की आवाज सुनाई दी। लड़के को लगा कि उसकी घरवाली इशारा कर रही है, तो उसने उठकर देखा पर वहां कोई नहीं था, तो वो वापस सो गया। थोड़ी देर बाद वही आवाज आई। उसने फिर उठ के देखा, इस बार भी कोई नहीं था। पास में ही सोए ससुर जी ने लड़के से कहा, सो जा बावड़े, भैंस की सांकड़ बज रही है।
<laughs> No, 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 no.
अगर लड़ाई हो रही हो तो आपका फर्ज बनता है कि नीचे बैठ जाएं, ताकि पीछे वाले को भी आराम से दिखे। नूनू ने चिड़ियाघर में नौकरी ज्वाइन की। पहले दिन ही उसने शेर के पिंजरे को ताला नहीं लगाया। अफसर, नूनू तुमने शेर के पिंजरे को ताला क्यों नहीं लगाया? नूनू, क्या जरूरत है, इतने खतरनाक जानवर को कौन चुराएगा? सरकारी स्कूल के बच्चे किसी को घसीट के स्कूल ले जा रहे थे। रास्ते में एक बुजुर्ग, बच्चों इसे छोड़ दो, पढ़ना होगा तो ये खुद स्कूल जाएगा। लड़के, ये स्टूडेंट नहीं है ताऊ जी, टीचर है, स्कूल ही नहीं आते हैं। टपलू झपलू से कहता है, कल मैंने रॉकेट छोड़ा तो सीधे सूरज से जा टकराया। झपलू, क्या बात कर रहा है, फिर क्या हुआ? टपलू, फिर क्या, मेरी पिटाई हुई। झपलू, किसने मारा? टपलू, सूरज की मम्मी ने।
बेरोजगारी से परेशान होकर जो आदमी बाबा बन जाते हैं, लोग उन्हीं के पास रोजगार के लिए ताबीज लेने जाते हैं। स्कूल में परीक्षा के समय इतिहास के पेपर में जिस प्रश्न का उत्तर नहीं आता था उसको छोड़ देता था, लेकिन कभी गलत उत्तर लिखकर इतिहास के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश नहीं की।
दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।